तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे B.S.E. Medical Course के वारे में आपसमें इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूं तो आपका स्वाक्त दोस्तों मेरे इस चैनल में तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकरी आपको प्राफ्त हो जाएगी और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफी सारे कोर्स के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी आप इस वीडियो के कतम हुने के बाद उन वीडियोस को भी ज तो जैकोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल 6 स्मेस्टर होते हैं तो BAC Medical का एक ऐसा कोर्स है जिसमें चिकित्सा बिग्यान के विश्यों पर ग्यान परदान करता है इस कोर्स के अंतरगत स्टुडेंट्स को चिकित्सा, एनाटोमी, फिजियोलोजी, फार्माकोलोजी, पैथालोजी और अन्य मेडिकल के जो शेतर होते हैं वो स्टुडेंट्स को स्टेडी करवाए जाते हैं तो इस course के माध्यम से students को चिकितसा भी ग्यान के मूल सिधान्त और बेभारिक ग्यान भी students को दिया जाता है तो जो practical की जो knowledge होती है वो भी students को इस course की माध्यम से दी जाती है अब जैसे की pathology, laboratory में sample का connection, diagnosis और testing techniques, laboratory work जो होता है वो इसमें एक sector आ जाता है और इसके साथ उन्हें communication skills, teamwork और patient care का भी ग्यान दिया जाता है तो अगर आप इस course को पूरा करने के बाद अगर आप higher study करना चाहते हो जैनि आप post graduate level की study करना चाहते हो तो दोस्तों आप MSC के लिए भी आप apply कर सकते हो तो काफी सारे students इस course को करने में अपना काफी interest आज की time में दिखाते भी हैं अब ये आफसे में eligibility criteria के बारे में आफसे में discuss करने वालाओं की जने आप इस course में आखिर किस परकार से admission ले सकते हो साइंस के subject साथ आपको पास करने पड़ेगी तो तब ही आप इस course के लिए eligible हो पाओगे और साथ में दोस्तों हमापको जे भी बताना चाहता हूँ कि काफी सर इस इनवेस्टिस का जो eligibility criteria है B.A.C. Medical Course के रिवार्डिंग बहुत डिफरेंट भी हो सकता है तो दोस्तो अभी आपसे मैं Job Profiles के बारी पर आपसे मैं डिसकस करने वाला हूँ कि जिने अगर आप इस Course को पुरा कर लेते हो आपको किस परकार की Job मिल सकती है तो दोस्तो आप Live Watery Assistant बन सकते हो आप Scientific Researcher बन सकते हो इसके इलावा दोस्तो आप जो Geologist की जो Job है उसे भी आप हासिल कर सकते हो तो जैसा अब आपकी Personal Skill और Knowledge की उपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको Job मिल सकती है तो इसके इलावा इस कोर्स को पूरा करने के बाद और वी काफी सारी जो Jobs की Possibilities हैं वो Student को मिल सकती हैं अभी आपसे मैं Slavers के बारे में आपसे मैं डिसकस करने वालाओं की जिन्हें आप इस कोर्स में आगर किस परकार करे जो Slavers होता है वो आप Study करते हो तो इस कोर्स में आपको Chemistry, General English, Computer Science, Geology, Botany एक सेक्टरा जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के मादम से आप Study करते हो और वी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स की दोरान आपको करवाए जाते हैं और साथ में दोस्तों मैं आपको जे भी बताना चाहता हूँ कि काफी सारे जिनुवेस्ट्स के स्लेवर्स के हिसाब से जाए जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं तो दोस्तों इस बीडियो में मैंने आपसे बीएसी मेडिकल कोर्स के बारे में आपसे मैंने इस बीडियो में डिसकस किया हैं मुझे लगता है कि आपको इस बीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्ट हुई होगी और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई doubt है तो दोस्तों आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस वीडियो के description में और वी काफी सारे courses के बारे में वीडियो मिल जाएंगी आप उन्हें वेकवार जाकर जरूर देख सकते हो तो अन्त में दोस्तों अभी आपको जै वीडियो केसी लगी अगर आपको जै वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना दन्यवाद